हेलो गाइस, विल्कम बैक टू अनेदेर वीडियो, जैसे कि आपने थम्नेल पर देखा ही होगा करम डिसक पुल एम हैक ट्रिक, इस वीडियो में आपको तीन ऐसे ट्रिक्स बताने हो लाँ जिन से आप करम डिसक पुल का एम जो है वो आसानी से हैक कर सकते हो, और इस वीडिय का लिंक आपको इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वाज़ा कर सिंप्ली इन अप्लिकेशन को डाउनलोड कर सकते हो, तो गाइस और भीने टाइम वेस्ट किये, लेट्स गेट स्टार्टेड, ट्रिक नंबर वन, ट्रिक नंबर वन में आपको इस अप्लिकेशन को इंस्टॉल कर लेना है, जैसे कि मैंने आपको बता आया था, इस अप्लिकेशन का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वाज़ा कर सिंप्ली इस अप्लिकेशन को डाउनलोड कर सकते हो, और इस अप्लिकेशन का नाम है एम कैरम और मुझे comment box में बार बार मत पुछना कि भाई इस application का नाम क्या है इसलिए मैं आपको फिट से बता रहा हूं कि इस application का नाम है एम कैरम आपको इस application को install कर लेना है install करने के बाद आपको इसे open कर लेना है open करते ही यहाँ पर आपको sign in option देखने को मिलेगा आपको simply sign in वाला option पर tap करना है tap करते ही आपका account जो है वो sign in हो जाएगा और यहाँ पर आपको एक और option देखने को मिलेगा enter now enter now वाला option पर क्लिक करते ही aim कैरम application open हो जाएगा और यहाँ पर आपको इस तरह interface देखने को मिलेगा यहाँ पर नीचे आपको start game वाला option देखने को मिल जाएगा आपको simply उस पर क्लिक करना है क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको दो और options शो होने लगेंगे एक है try premium और एक है view add आपको simply view add वाला option पर क्लिक करना है क्लिक करते हैं यहाँ पर 30 सेकंड का add एक load हो जाएगा आपको simply उस आड को देखना है देखने के बाद जब भी आप उस आड को close करते हो close करने के बाद आपको caram disk pull automatically open हो जाएगा open होने के बाद यहाँ पर आपको तीन options देखने को मिल जाएंगे लॉग इन करने के लिए यहाँ पर मैं facebook option चूस करेंगा क्यूंकि ज्यादे तो जो बंदे हैं वह facebook account से ही login करके खेलते हैं login करने के लिए बस आपको facebook details इंटर कर लेना है इंटर करने के बाद यहाँ पर आपको login वाप्शन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको continue option देखने को मिल जाएगा आपको simply उस पर भी क्लिक करना है क्लिक करती है आपका account जो है वो login हो जाएगा इस यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मेरा facebook account अभी login हो चुका है चलिए मैं आपको अभी एक गेम खेल के भी दिखाने वालों की कैसे यह hack काम करता है यहाँ पर आपको इसको expand करना है expand करने के बाद यहाँ पर आपको फिर से settings वाले option पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको अपने line का color select करना है और यहाँ पर line का size जो है वो आप 3 रख देना है जैसे कि मैंने आपको पहले ही बताया था यह application बिल्कुल free है और इस application को use करने से आपका account बैंड नहीं होने वाला है यह application सेफ है आप इस application को use कर सकते हो जैसे था trick नमबर वन अभी चलते है trick नमबर टू की तरफ trick नमबर टू में आपको लूलू box का प्रो application इंस्टॉल कर लेना है इसका लिंक आपको इस वीडियो के नीचे description box में मिल जाएगा आप वाज़ा कर सिंप्लिस application को भी download कर सकते हो ओपन करने के बाद यहां पर आपको कर्म डिस्क पॉल अप्लिकेशन देखने को मिल जाएगा आपको सिंप्लिस पर क्लिक करना है क्लिक करने के बाद यहां पर आभी में जो भी steps करने वाला आपको सिंप्लिस से फॉलो करने है यहां पर आपको 64-bit का लाइन इंस्टॉल करन झाल जह झाल दो झाल तो गाइस जैसे कि मैंने आपको पहले ही ट्रिक में बताया था कि ज्यादा तो जो बंदे हैं वह फेस्बुक से लॉग इन खरके इस ट्रिक में भी मैं आपको फेस्बुक से लॉग इन खरके एक गेम खेल के दिखाने वालो सो गाइस फाइनली ट्रिक नमबर टू में भी यह सक्सेस्फुली काम कर रहा है और इस अप्लिकेशन को भी आप यूज कर सकते हो इस ट्रिक में आपको लाइन का कलेट चेंज ऑप्शन देखने को नहीं मिलेगा और यह था ट्रिक नमबर टू अभी चलते हैं ट्रिक नमबर त्री की तरफ ट्रिक नमबर त्री ट्रिक नमबर त्री में आपको इस अप्लिकेशन को इंस्टॉल कर लेना है इस अप्लिकेशन को नाम है बिट एम इस application को install करने के बाद आपको इसे open कर लेना है open करने के बाद आपको कुछ permissions मांगेंगे आपको simply allow वाले option पर click करना है click करने के बाद यहाँ पर आपको accept को option देखने को मिलेगा आपको simply उस पर tap करना है और यहाँ पर bitm का जो interface है वो open हो जाएगा और आपको दो options देखने को मिल जाएंगे एक है AIM और एक है super aim इन दो options में आपको किसी एक को select करना है यहाँ पर मैं इस वीडियो में AIM को use करने वाला हूँ आप चाहिए तो super aim को भी use कर सकते हो AIM या फिर super aim वाले option पर क्लिक करते ही यहाँ पर आपको start option देखने को मिल जाएगा अभी आपको start वाले option पर क्लिक करना है क्लिक करते ही यहाँ आपको दो और options शो होने लगेंगे जैसे कि आपने aim करम application में देखा होगा यहाँ पर भी आपको simply watch add वाले option पर क्लिक करना है क्लिक करते ही यहाँ पर आपको एक add लोड हो जाएगा 30 सेकंड का आपको बस उस add को देखना है लेकिन इस application में आपको यह line सिफ 30 मिनिट तक use कर सकते हो 30 मिनिट खते ही आपको फिट से add देखना पड़ेगा इस trick को भी use करके मैं आपको एक game खेल के दिखाने वाला हो जो कि इस video के end में आपको देखने को मिल जाएगा और इससे पहले मैं आपको एक चीज़ क्लियर कर देता हूँ कि यह application बिल्कुल free है और इनका link आपको इस video के नीचे description box में मिल जाएगा आप आप जाकर simply इन applications को download कर सकते हो अगर आपको यह video पसंद आगए तो like और share ज़रू कर देना और subscribe करना ना पुलिएगा मिलते हैं next video में तब तक के लिए बाई बाई सिया टेक केर